दोस्तों, आज का मेरा टापिक का वाट इस नेटवर्क एड़ हम healthy and how many types of network नेटवर्क क्या है और नेटवर्क कितने टाइब के होते हैं तो छलिए एक एक ग्जामपल के थूर समझते हैं कि नेटवर्क क्या है और नेटवर्क के कितने टाइब होते हैं डेफिनेशन के साथ, नेटवर्क आ है एन इंटरकनेक्टे टिवासले क्लेक्षम आफ अॉट्नेमस कंप्यूटर, नेटवर्क का मतलब सिंपली आई होता है गाईज, जब एक डिवास दूसरे डिवास से गनेक्ट हो, मतलब कि दो या दो से अधिक डिवाइस एक दुसरे के साथ connect हो तो उसे network कहते है Suppose that guys एक computer दुसरे computer से connect है दुसरे computer तीसरे computer के साथ connect है तो वो network के through connect है तो इसे network कहते है guys There are three types of network Network mainly three types के होते है Number one land, number two man, number three when तो चलिए तीनों का अलग अलग definition के साथ समझते है Number one land, land का फुल पहुत है Local area network Land is a small computer network that are confined to localized area are known as land Land जो है guys localized area को confined करता है जैसे office building factory Suppose that guys आपको एक office है आप अपने office के बाहर land network लगाए हो तो आप land network का यूज जिर्फ अपने office में ही कर पाऊगे चाहे आपको office जितना भी बड़ा क्यों ना हो आप एक दूसरे building से connect नहीं कर आपाऊगे अपने land network को क्योंकि ये localized area को इक confined करता है या फिर आपका एक building है तो आप building में ही यूज कर पाऊगे land network या फिर एक factory है आपका तो आप factory में ही man network का यूज कर पाऊगे number two man man are the network spread over a city can be termed as man man का मतलब होता है simply guys कि आपके city में मतलब आप मुंबई में रहते हो तो आप मुंबई में ही सिर्फ एक building से दुसरे building में connect करा सकते हो man network को मानलो आप मुंबई में रह रह रहे हो और आप अपने building से दुसरे building को connect करवाना चाहते हो तो man network का यूज करोंगे आप या फिर एक building से बहुत सारे building को connect कराना एक ही city में तो आप man network का यूज करोंगे number three guys WAN WAN का full form हता है wide area network WAN is a group of computers separating by the large distance and tied together WAN are the network spread across countries are known as WAN example satellite WAN कमलब simply होता है guys कि आप एक country से दुसरे country में जो है network connect रहता है यह सबसे बड़ा network होते हैं जैसे internet आप अब भी दुसरे country में हो उसके बाद अगर आप दुसरे country में जाओगे तो भी आपका cell phone जो है connect हो जाएगा तो यह WAN का काम होता है तो आप guys समझ गये होगे कि land man network क्या होते हैं और simply network क्या होते हैं अगर आप computer का स्टूडेंट हो गाइज तो आपके लिए बहुत important question है जो मैंने आपके लिए definition के साथ बना है वीडियो अच्छी लिए तो लाइक करना और आपको मुने में कोई question है तो आप comment कर सकते हो और अगर आपने हमार चैनल को सब्स नहीं तो नहीं तो omyिग जिए टो आपके लिए